डियर स्टूडेंट, आप सभी का AP study commerce and English Guruji channel में स्वागत है। आज हम जो है अध्याय सात साझेदारी फर्म का समापन, इसके क्वेश्चन नंबर तीन और चार को हल करेंगे। इस वीडियो में हमको तीन और चार को देखना है कि किस प्रकार से क्वेश्चन नंबर तीन और चार बनेंगे। तो यहाँ पर देखिए, निम्न व्यवहारों को रोजनामचा प्रविष्टियाँ दीजिए। अ, विभिन्न परिसंपत्तियों और दायित्वों की वसूली का अभिलेखन। विभिन्न परिसंपत्तियों और दायित्वों की वसूली का अभिलेखन, इसकी इस प्रकार की कोई राशि नहीं दी है। हमको पहले संपत्ति को वसूली खाता में डालना है, फिर उसके बाद दायित्व की वसूली खाता से पेमेंट करना है। इस प्रकार की जो है पंजी प्रविष्टि हमको करनी है। तो इसको देख लेते हैं पहले विभिन्न परिसंपत्तियों और दायित्वों की वसूली का अभिलेखन किस प्रकार से होगा। तो यहाँ पर देखिए, हमको लिखना है पहले वसूली खाता विकलन विभिन्न परिसंपत्ति खाता से या संपत्ति खाता से। वसूली खाता विकलन लिख देंगे विभिन्न संपत्ति खाता से, या आप लिख सकते हैं परिसंपत्ति खाता से। विभिन्न संपत्तियों का अभिलेखन मतलब हमने वसूली खाते के अंतर्गत संपत्तियों को डाल दिया। अब हम किसको डालते हैं, जो है दायित्व को डालते हैं। तो विभिन्न दायित्व खाता विकलन वसूली खाता से, संपत्तियां होंगी तो वो नीचे में आएगा, याद रखना है। वसूली खाता विकलन विभिन्न संपत्ति खाता से, जो भी संपत्तियां रहेगी वो नीचे में लिखेंगे हम उसको, और दायित्व रहेगा और इसको हम अभिलेखन कर रहे हैं वसूली खाता में, तो हम लिखेंगे विभिन्न दायित्व खाता विकलन वसूली खाता से। इस प्रकार से दो पंजी प्रविष्टि इसका हो गया पहले वसूली खाता में डालने का। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो संपत्तियां हैं उसको बेचेंगे, तो संपत्तियों को बेचेंगे तो उससे धनराशि प्राप्त होगी, तो हम लिख देंगे बैंक या रोकड़ खाता विकलन वसूली खाता से। आप केवल एक का प्रयोग कीजिएगा, जैसे बैंक लिख रहे हैं तो बैंक खाता विकलन वसूली खाता से, या रोकड़ खाता लिख रहे हैं तो रोकड़ खाता विकलन वसूली खाता से लिखिएगा। मैं आपको समझाने के यहाँ पर दो चीज़ों को बताया हूँ, ठीक है। तो ये हो गया, तो बैंक खाता या रोकड़ खाता विकलन वसूली खाता से हो जाएगा। विभिन्न संपत्तियों के विक्रय से प्राप्त जो है राशि, विभिन्न संपत्तियों के विक्रय से प्राप्त राशि, यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। बैंक खाता या रोकड़ खाता विकलन वसूली खाता से विभिन्न संपत्तियों के विक्रय से प्राप्त राशि, यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। हमको इस प्रकार से जो है वह संपत्ति को विक्रय करेंगे तो उससे धन राशि जो प्राप्त होगी उसको बैंक खाता विकलन वसूली खाता से लिख सकते हैं। फिर उसके बाद हम दायित्व का भुगतान करेंगे, तो वसूली खाता विकलन बैंक खाता से दायित्वों का भुगतान करने पर वसूली खाता विकलन हो जाएगा बैंक खाता से या रोकड़ खाता से भी लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर हमने जो है क्या किया है, यहाँ पर किसी भी प्रकार की कोई राशि नहीं लिखी है। क्यों नहीं लिखी है, तो यहाँ पर किसी प्रकार की कोई राशि नहीं आएंगी। कैसे नहीं आएंगी, चलिए आपको मैं बताता हूँ।
यहाँ पर राशि नहीं आएगा, ठीक है, यहाँ पे ब्लैंक रहेगा, यहाँ पर भी ब्लैंक रहेगा, उसके बाद यहाँ पर भी ब्लैंक रहेगा, क्योंकि प्रश्न में हम, हमको जो है इस प्रकार की राशि नहीं दिया है, तो आप जो है इतने को क्या कर देंगे, ब्लैंक रखेंगे। यहाँ पर देखिए, यहाँ पे लिखा है क्या, विभिन्न संपत्तियों और दायित्वों का वसूली खाता में अभिलेखन, केवल अभिलेखन शब्द दिया है, यहाँ पर किसी प्रकार का कोई राशि नहीं दी गई है, ठीक है, इसलिए हम जैसा है उस प्रश्न के हिसाब से जो है पंजी प्रविष्टि करेंगे। अभिलेखन दायित्वों, विभिन्न संपत्तियों और दायित्वों का अभिलेखन, तो हमको चार प्रविष्टियां करनी पड़ेगी, एक तो संपत्ति के लिए दो और दायित्वों के लिए दो। संपत्ति के लिए दो में पहला तो है हम वसूली खाता में संपत्ति को डालेंगे, परिसंपत्ति लिखा है, इस संपत्ति को हमको किस में डालना है, वसूली खाता में डालना है, और इसके बाद इन संपत्तियों को विक्रय करेंगे तो उससे जो राशि प्राप्त होगी तो उसको हम लिख, हाँ, लेखन करेंगे, तो रोकड़ या बैंक खाता विकलन जो है वसूली खाता से हो जाएगा। इस संपत्ति को जब डालेंगे तो हम लिख देंगे, क्या लिख देंगे, वसूली खाता विकलन विभिन्न परिसंपत्ति खाता से, और यहाँ पर जो है बैंक खाता या रोकड़ खाता विकलन वसूली खाता से विभिन्न परिसंपत्तियों के विक्रय से प्राप्त राशि, राशि प्राप्त होने पर। दूसरा विभिन्न दायित्व हैं, उन दायित्वों को भी वसूली खाते के अंतर्गत डालते हैं पहले, तो हम यहाँ पे दायित्व रहता है तो ऊपर में लिखते हैं विभिन्न दायित्व खाता विकलन वसूली खाता से। फिर उसके बाद हो जाएगा दायित्वों को क्या करना पड़ता है, भुगतान करना पड़ता है, तो हम लिखेंगे वसूली खाता विकलन बैंक खाता से दायित्वों का भुगतान करने पर हो गया। इस प्रकार चार पंजी प्रविष्टियां पहले जो है उससे होगा, पंज, पहला जो पॉइंट है उससे जो है हमारा चार पंजी प्रविष्टियां बनेगा। फिर हम चलते हैं ब, ब को देखिए, फर्म के पास एक लाख साठ हजार का स्टॉक है। कितने का स्टॉक है, एक लाख साठ हजार का। सरदार अजीज द्वारा, सरदार अजीज द्वारा, सरदार अजीज द्वारा पचास प्रतिशत स्टॉक को बीस प्रतिशत छूट पर ले लिया गया है। देखिए एक लाख साठ हजार का स्टॉक है जिसमें से अजीज द्वारा पचास प्रतिशत स्टॉक को, कितने प्रतिशत को, पचास प्रतिशत स्टॉक को बीस प्रतिशत छूट पर लिया गया है। ठीक है, मतलब एक लाख साठ हजार का आधा, आधा कितना हो गया, अस्सी हजार, अस्सी हजार को बीस प्रतिशत छूट पर लिया गया है। तो इसका हम पंजी प्रविष्टि कैसे करेंगे देख लीजिए, क्योंकि पाने वाला कौन हो गया यहाँ पर, पाने वाला हो गया अजीज, पाने वाला ये हो गया अजीज हो गया, तो अजीज का पूंजी खाता विकलन हो जाएगा। अजीज का पूंजी खाता विकलन किससे, तो हम लिखेंगे वसूली खाता से, क्योंकि हमने जितने भी संपत्तियां हैं दायित्व हैं उनको हमने वसूली खाते के अंतर्गत डाल दिया है। तो अजीज का पूंजी खाता विकलन वसूली खाता से। ठीक है, यहाँ पर देखिए उसकी पंजी पृष्ठ क्या लिखेंगे हम, यहाँ पर लिखा है अजीज का पूंजी खाता विकलन वसूली खाता से चौंसठ हज़ार, यहाँ पर भी चौंसठ हज़ार। इसका कैलकुलेशन कैसे करना है, तो इसका कैलकुलेशन हमको करना है, देखिए यहाँ पर हमने करके बताया है कि एक लाख साठ हज़ार गुणित पचास बटे सौ, एक लाख साठ हज़ार गुणित पचास बटे मतलब कितना आ गया अस्सी हज़ार। अब इस अस्सी हज़ार में बीस प्रतिशत छूट और निकालेंगे तो अस्सी हज़ार गुणित बीस बटे सौ करेंगे तो सोलह हज़ार, सोलह हज़ार रुपये कम हो रहा है और मतलब डिस्काउंट बीस, बीस परसेंट छूट, अस्सी हज़ार का बीस परसेंट मतलब सोलह हज़ार डिस्काउंट, तो अस्सी हज़ार में सोलह हज़ार को डिस्काउंट माइनस कर दो तो आ जाएगा हमारा ये चौंसठ हज़ार आ जाएगा। यही क्या है, यही जो है उस जो स्टॉक है उसका मूल्य है, ठीक, जिसको हमने यहाँ पर लिखा हुआ है। ये देखिए ये लिखा हुआ है। फिर आगे बढ़ते हैं, फिर प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न में लिखा हुआ है शेष स्टॉक का विक्रय लागत मूल्य पर तीस प्रतिशत लाभ पर हुआ। शेष स्टॉक मतलब शेष स्टॉक कितना बचा, पचास प्रतिशत स्टॉक को तो अजीज ने ले लिया, अब बचा पचास प्रतिशत स्टॉक। इस पचास प्रतिशत स्टॉक पर तीस प्रतिशत लाभ प्राप्त हुआ, मतलब अस्सी हजार पर तीस परसेंट क्या करेंगे, लाभ निकालेंगे। ठीक है, तो अस्सी हजार यहाँ पर लाभ कैसे निकालेंगे, तो अस्सी हजार गुणित लिख देंगे तीस बटे सौ। देखिए यहाँ पर आपको बताता हूँ, ये हो जाएगा, खाली जगह में आपको करके दिखाते हैं। यहाँ पर देखिए अस्सी हज़ार कितना था, अस्सी हज़ार। चूँकि यहाँ पे मैं कंप्यूटर में उपयोग कर रहा हूँ, मेरे पास पेन नहीं है इसका, सॉरी। ये हो गया अस्सी हज़ार, अस्सी हज़ार आप कर लीजिएगा, है ना, अस्सी हज़ार गुणित तीस, अस्सी हज़ार गुणित गुणा कर लीजिएगा, अस्सी हज़ार गुणित तीस बटे सौ, तो जीरो जीरो दो जीरो जीरो कट जाएगा, आठ तीन चौबीस, तो चौबीस हज़ार और बढ़ जाएगा, तो अस्सी में चौबीस हज़ार बढ़ाएंगे तो कितना हो जाएगा, एक लाख चार हज़ार रुपये हो जाएगा। ठीक है, तो एक लाख चार हज़ार यहाँ पर बैंक, बैंक के रोकड़ खाता विकलन वसूली खाता से, क्योंकि उस स्टॉक को हमने बेचा और बेचने से हमको लाभ हुआ। ठीक है, तो इसलिए हमारा ये हो गया बैंक खाता विकलन अस्सी हज़ार और चौबीस हज़ार लाभ हुआ, तीस प्रतिशत, अस्सी हज़ार का चौबीस, तीस प्रतिशत एक्स्ट्रा निकालेंगे तो हमारा चौबीस हज़ार हो रहा है, तो अस्सी हज़ार में चौबीस हज़ार को जोड़ दिए तो एक लाख चार हज़ार हो गया। ठीक है, शेष स्टॉक का विक्रय लागत मूल्य पर तीस प्रतिशत लाभ पर हुआ, ये हो गया। अब हम आगे बढ़ते हैं, बैंक या रोकड़ खाता विकलन वसूली खाता से। बैंक या रोकड़ खाता विकलन वसूली खाता ये कहाँ पर है, तो ये देखिए भूमि, भूमि और भवन पुस्तक मूल्य एक लाख साठ हजार। अब इसका विक्रय कितने में किया, तीन लाख रुपए में एक दलाल के द्वारा किया, जिसने सौदे पर दो प्रतिशत कमीशन लिया। अब तीन लाख रुपए में किया लेकिन दो प्रतिशत कमीशन लिया, तो इसमें दो प्रतिशत कमीशन को क्या कर देंगे, हमको घटा देंगे, माइनस कर देंगे, ठीक है। तो तीन लाख गुणित दो बटे सौ कर लीजिए, तो जीरो और जीरो दो को जीरो कट जाएगा, और दो है तो दो या छः, छः और शून्य शून्य और शून्य, छः हज़ार, मतलब तीन लाख रुपए में छः हज़ार रुपये कम करना है हमको, तो कितना का हो जाएगा, दो लाख चौरानवे हज़ार रुपये का हुआ, ठीक है। तो उसी को हम लिखेंगे। अब चूंकि ये संपत्ति को विक्रय कर रहे हैं तो विक्रय से हमारे पास राशि आ रहा है, इसलिए रोकड़ खाता या बैंक खाता विकलन कर लेंगे वसूली खाता से। रोकड़ या बैंक खाता विकलन वसूली खाता से। यहाँ पर देखिए रोकड़ या बैंक खाता विकलन किससे, वसूली खाता से कर दिए, ठीक है। रोकड़ या बैंक खाता विकलन क्या हो जाएगा, वसूली खाता से। क्लियर हो गया। दो लाख चौरानवे हज़ार यहाँ पे लिख दिया, दो लाख चौरानवे हज़ार यहाँ पे लिख दिया। क्लियर है। यहाँ पे हमने लिखा भूमि व भवन को तीन लाख रुपए में बेचा और दो प्रतिशत कमीशन के दिए, तो कमीशन को घटा करके हमको यहाँ पर लिखना है, अलग से यहाँ पे कमीशन खाता विकलन इस टाइप से नहीं लिखना है, ठीक है। क्लियर हो गया होगा। अब ई, ई को देखिए, ई में क्या लिखा है, ई में लिखा है संयंत्र और मशीनरी पुस्तक मूल्य साठ हजार रुपये एक लेनदार को पुस्तक मूल्य से दस प्रतिशत कम के स्वीकृति पर मूल्यांकन पर दिया गया। मतलब संयंत्र और मशीनरी का जो पुस्तक मूल्य था वो साठ हजार रुपये का था, और एक लेनदार को पुस्तक पुस्त मूल्य से, पुस्त मूल्य से मतलब यहाँ पर मशीन और संयंत्र का जो पुस्तक मूल्य था, मतलब जो जितना रेट था उतना एक लेनदार का भी उतना ही पैसा देना बाकी था, समझिए एक लेनदार का उतना ही पैसा जो है देना पुस्त मूल्य से, तो उतना ही मतलब पैसा देना बाकी था, से दस प्रतिशत कम के स्वीकृति, स्वीकृति मूल्यांकन, स्वीकृत मूल्यांकन पर दिया गया। मतलब जितना का लेनदार का पैसा आ रहा था उतने में वो मशीन और संयंत्र का जो मूल्य था उतने का हो रहा था, इसलिए उसको जो है लेनदार को दे दिया गया। ऐसी कंडीशन में क्या होता है, हम इसकी प्रविष्टि नहीं करते हैं। ऐसी कंडीशन में हम इसकी प्रविष्टि नहीं करते हैं। इसको आप समझ सकते हैं। यहाँ पर जैसे दिया हुआ है, देखिए क्या दिया हुआ है कि संपत्ति को किसी लेनदार या लेनदार द्वारा अपने दायित्व के बदले लेने पर, दायित्व के बदले लेने पर, तो क्या लिखा है, कभी-कभी कोई लेनदार फर्म की किसी संपत्ति को अपने दायित्व के बदले भुगतान स्वरूप ले सकता है। यदि संपत्ति उसके दायित्व के लिए पर्याप्त है तो इस संबंध में कोई प्रविष्टि नहीं होगी। ठीक है, दायित्व के लिए पर्याप्त है मतलब जो भी संपत्ति है उसके दायित्व जितना का है उतने के लिए पर्याप्त है, तो उसके लिए कोई पूंजी प्रविष्टि हम नहीं करेंगे। परंतु यदि संपत्ति केवल आंशिक भुगतान हेतु पर्याप्त है, आंशिक भुगतान मतलब मान लीजिए उसका चार लाख रुपया दायित्व तो होगा, किसी लेनदार को चार लाख देना है, लेकिन हमारे पास संपत्ति केवल एक लाख रुपया का है, उस स्थिति में वो हो जाएगा आंशिक भुगतान हेतु पर्याप्त है। ठीक है, तो यहाँ पर जो है हमारा जो प्रश्न है उसमें तो पूरा पूर्ण रूप से भुगतान हेतु पर्याप्त है। कुल लेनदार या ऋण में संपत्ति का मूल्य घटाकर शेष राशि नगद भुगतान की जाएगी जिसकी प्रविष्टि होगी। अगर हाँ संपत्ति अपर्याप्त है उस स्थिति में जो है शेष जो राशि रहेगा उसका हम भुगतान रोकड़ के रूप में करेंगे जिसका प्रविष्टि हमको करना पड़ेगा, यही बोला जा रहा है। ठीक है, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए यहाँ पर अब ये हो गया कि इसका पंजी प्रविष्टि नहीं होगा। फिर है विनियोग जिसका मूल्य चार हजार रुपये था, पचास प्रतिशत वसूली हुई। विनियोग जिसका मूल्य कितना था, चार हजार रुपये था, पचास प्रतिशत वसूली हुई। तो आप यहाँ पर क्या लिखेंगे, बैंक खाता या बैंक खाता या रोकड़ खाता विकलन वसूली खाता से चार हजार रुपये यहाँ पर है। ये ये तो द का था। अब पांचवा में नो एंट्री, संपत्ति को किसी लेनदार द्वारा अपने दायित्व के बदले में लेने पर कोई पंजी प्रविष्टि नहीं होगी। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए ये है बैंक खाता विकलन वसूली खाता से विनियोग जिसका मूल्य चार हजार रुपये था, पचास प्रतिशत राशि जो है वसूल हुई। तो हम लिख देंगे बैंक खाता विकलन वसूली खाता से और विनियोग जिसका मूल्य चार हजार रुपये है, पचास प्रतिशत राशि वसूली हुई, ये विवरण में लिखना है। और यहाँ पर राशि हमने दो हजार दो हजार लिख दिया। ठीक, तो इस प्रकार से जो है यह प्रश्न बनेगा। कौन सा प्रश्न, question number three, question number तीन जो है इस प्रकार से आपको बनाना है। ठीक है, आशा करता हूँ समझ गए होंगे इसको किस प्रकार से बनाना है। सबको एक एक करके बारी बारी से मैं बताया हूँ। ठीक है, इसकी पंजी प्रविष्टि नहीं होगी क्योंकि जब राज कोई लेनदार होता है उसके लिए जो मशीन है और संयंत्र का जो है राशि उसी लेनदार की राशि के बराबर होता है, उस स्थिति में जो है पर्याप्त पूर्ण भुगतान में किसी प्रकार की पंजी प्रविष्टि नहीं होती अगर लेनदार के द्वारा ले लिया जाता है तो इस स्थिति में। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखिए चौथे नंबर का क्वेश्चन को देख लीजिए। चौथे नंबर का क्वेश्चन क्या कहता है, एक लाख रुपए की परिसंपत्तियों का हस्तांतरण, एक लाख रुपया की परिसंपत्तियों का हस्तांतरण रोकड़ और बैंक के अतिरिक्त, रोकड़ और बैंक के अतिरिक्त, ठीक है, किसको, रोकड़ और बैंक के अतिरिक्त वसूली खाते में किया गया। किस पे किया गया, वसूली खाते में किया गया। संपत्ति का ट्रांसफर कहाँ कर दिए, वसूली खाते में कर दिए। परिसंपत्तियों को पचास प्रतिशत साझेदार अतुल द्वारा बीस प्रतिशत छूट पर ले ली गया। मतलब एक लाख की जो संपत्ति थी उसमें से पचास हजार, पचास प्रतिशत संपत्ति, मतलब पचास हजार की जो संपत्ति है उसको अतुल द्वारा 20 परसेंट छूट पर, मतलब 50 प्रतिशत, मतलब पचास हज़ार में 20 प्रतिशत और छूट पर उसको ले लिया गया। ठीक, ये दो पॉइंट बन गया। फिर तीसरा, शेष परिसंपत्तियों में से 40 प्रतिशत को लागत पर 30 प्रतिशत लाभ पर विक्रय किया गया। शेष परिसंपत्ति मतलब ये इस 50 परसेंट मतलब पचास हज़ार की जो संपत्ति और जो बची है उसका 40 प्रतिशत भाग को 30 प्रतिशत लाभ पर विक्रय किया गया। ठीक है, समझ में आ गया होगा। शेष का पाँच प्रतिशत बेकार हो गया, शेष का पाँच प्रतिशत बेकार हो गया, कुछ वसूली नहीं हुई और बाकी परिसंपत्तियां एक लेनदार को उसके दावे का पूर्ण भुगतान के लिए दी गई। तो यहाँ पर लिखा है कि बाकी संपत्तियां एक लेनदार को उसके दावे का पूर्ण भुगतान के लिए दी गई। तो यहाँ पर ये पूर्ण भुगतान के लिए शेष जो बची हुई संपत्ति थी उसको दिया, तो उसका कोई पूंजी प्रविष्टि यहाँ पर नहीं होगा। लेकिन हमको कहाँ कहाँ पर क्या क्या पूंजी प्रविष्टि करना है इसको देखिए। पहला जो पूंजी प्रविष्टि होगा वो होगा यहाँ पर वसूली खाता विकलन परिसंपत्ति खाता से। हमने पहले क्या किया, जो संपत्ति थी उसको हमने डाल दिया वसूली खाता में, तो वसूली खाता विकलन परिसंपत्ति खाता से एक लाख यहाँ पर और यहाँ पर भी एक लाख रुपए हो गया। परिसंपत्तियों का हस्तांतरण रोकड़ एवं बैंक के अतिरिक्त वसूली खाते में किया गया। ठीक है, फिर है अतुल के द्वारा प्रश्न में दिया हुआ है कि अतुल साझेदार अतुल द्वारा बीस प्रतिशत छूट पर लिया गया परिसंपत्तियों का, परिसंपत्तियों को पचास प्रतिशत साझेदार अतुल द्वारा बीस प्रतिशत छूट पर, मतलब पचास प्रतिशत मतलब एक लाख की संपत्ति थी उसमें से पचास प्रतिशत मतलब पचास हजार की संपत्ति को बीस प्रतिशत छूट पर, कितने छूट पर, बीस प्रतिशत, तो पचास हजार गुणित बीस बटे सौ कर लीजिए, तो जीरो जीरो एक एक जीरो कट जाएगा दोनों में से, और दो पंचे दस, मतलब दस हजार डिस्काउंट हो गया पचास हजार में, और मतलब कितने का हो गया ये चालीस हजार, पचास हजार में दस बीस प्रतिशत छूट मतलब पचास हज़ार में बीस प्रतिशत छूट निकालेंगे तो दस हज़ार आ रहा है। अब दस हज़ार को पचास हज़ार में माइनस कर दिए, ठीक है, तो हमारा कितना आ गया चालीस हज़ार आ गया। मतलब अतुल को जो बड़ा संपत्ति जो लिया वो कितने का लिया, चालीस हज़ार का। ठीक, तो अतुल का पूंजी खाता विकलन वसूली वसूली खाता से ये भी चालीस हज़ार और ये भी चालीस हज़ार लिख दिए। ठीक है, समझ में आ गया? नहीं आया तो देखिए यहाँ पर गणना में बताया हूँ। पचास हज़ार की संपत्ति थी उस पर, सॉरी ये तो दूसरा तीसरे का है, ये दूसरे का हमको सिंपल से करना है, पचास हज़ार गुणित बीस बटे सौ कर दीजिएगा तो बराबर करेंगे तो दस हज़ार आएगा। अब उतने परसेंट छूट, बीस परसेंट छूट मतलब पचास हज़ार में बीस परसेंट छूट मतलब माइनस कर दिए दस हज़ार को, तो कितना बचा, चालीस हज़ार बचा। ठीक, आप देखिए तीसरा पॉइंट को समझिए, शेष परिसंपत्तियों का यहाँ पर ध्यान देना है। शेष परिसंपत्तियों का कहने का तात्पर्य है कि उसके बाद जो बचा पचास प्रतिशत तो ले, ले लिया और शेष परिसंपत्ति कितनी बची, तो एक लाख में से पचास प्रतिशत ले लिया, मतलब पचास प्रतिशत संपत्ति बची, तो एक लाख का पचास प्रतिशत पचास हजार होता है, तो पचास हजार की संपत्ति बची है। में से पचास हजार की जो संपत्ति है में से चालीस प्रतिशत को, चालीस प्रतिशत को लागत पर, चालीस प्रतिशत को लागत पर तीस प्रतिशत लाभ पर विक्रय किया। मतलब यहाँ पर क्या हो रहा है, तीस परसेंट जो चालीस मतलब पचास हजार में से चालीस प्रतिशत जो संपत्ति है उसको तीस प्रतिशत लाभ पर विक्रय किया। ठीक है, तो ये पन कैसे होगा, तो यहाँ पर देखिए पचास हजार की संपत्ति बची है का चालीस परसेंट, तो चालीस बटे सौ कर दिए, तो हमारा कितने का संपत्ति आ गया, बीस हजार की संपत्ति। मतलब इस संपत्ति का हमने विक्रय किया, इस संपत्ति बीस हजार की जो संपत्ति है उसका विक्रय किया कितने परसेंट लाभ पर, तो तीस प्रतिशत लाभ पर। प्रश्न में दिया हुआ है कि तीस प्रतिशत लाभ पर विक्रय किया, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, बीस हजार गुणित तीस बटे सौ, तो बीस हजार गुणित तीस बटे सौ, तो यहाँ पर ये जीरो कट गया, यहाँ पर एक जीरो ये कट गया, यहाँ पर एक जीरो यहाँ पर और यहाँ पे एक जीरो कट गया। अब तीन दो ने छः, छः हजार, यहाँ पे तीन तो शून्य है, तीन शून्य लगा दिए, मतलब छः हजार रुपये का हमको क्या हुआ, उस पर लाभ हुआ। तो इस लाभ को इस, इस संपत्ति के मूल्य के साथ जोड़ देंगे तो टोटल कितने में बेचे, तो बीस हजार और छः हजार को जोड़ दिए तो कितने में बेचे, छब्बीस हजार में बेचे। तो हमने लिख दिया बैंक खाता विकलन वसूली खाता से। अब बेचेंगे तो क्या मिलेगा हमको, रोकड़ मिलेगा, धन मिलेगा, पैसा मिलेगा। तो बैंक खाता या रोकड़ खाता विकलन कर सकते हैं वसूली खाता से। हमने यहाँ पर बैंक खाता का उपयोग किया, इसलिए बैंक खाता विकलन वसूली खाता से छब्बीस हजार और यहाँ पर भी छब्बीस हजार। पचास प्रतिशत शेष राशि शेष संपत्ति में से चालीस प्रतिशत लागत पर तीस प्रतिशत लाभ पर विक्रय किया। ये आपको आशा करता हूँ अच्छे से समझ में आ गया होगा। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में हम जो है क्वेश्चन नंबर पाँच और छः को बनाएंगे, क्योंकि बड़ा वीडियो हो जाता है तो वीडियो को अपलोड करने में भी समस्या होता है, इसलिए मैंने छोटा-छोटा वीडियो बनाने का कोशिश करता हूं ताकि आप लोग भी सुविधा से देख सकें। समय जो है कम रहता है तो आसानी से देखते बन जाता है। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में हम आगे बढ़ेंगे पाँच और छः को। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और जितने स्टूडेंट हैं कक्षा बारहवीं के, ग्यारहवीं के, उन तक कॉमर्स के जितने भी स्टूडेंट हैं उन तक मेरे वीडियो को शेयर कीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए बनाता हूं और आप लोगों का व्यू नहीं आएगा तो मुझे भी बनाने का मन नहीं करता है। अगर आप शेयर करेंगे, व्यू आता है तो मुझे लगता है कि मेरा जो किया गया मेहनत है वो सफल हो रहा है, इसलिए मैं जो है और मोटिवेट होकर के आप लोगों के लिए वीडियो तैयार करता हूँ, बनाता हूँ। इसके लिए मुझे भी मेहनत करनी पड़ती है, मुझे भी।
करना पड़ता है। को आप लोगों के सामने मेरे इसमें भी अपनी भूमिका अदा करेंगे, अधिक से अधिक शेयर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन को प्रेस करेंगे। धन्यवाद।